नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका शनिवार की इस वीडियो में। कितने लंबे समय तक पिछले ड्रॉडाउन्स बिटकॉइन, इथेरियम और एस एंड पी के चले हैं, कितने दिनों तक? दोस्तों एक ईटीएफ लॉन्च हुआ है जो भर भर के बिटकॉइन खरीद रहा है और इसी तरीके की बहुत मजेदार चीजें। 6 मिनट का सामान्य ज्ञान क्रिप्टो मार्केट का, दिन का सर्वोत्तम निवेश आपका है। पूरी वीडियो देखिएगा। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका बहुत स्वागत है दोस्तों। बहुत लंबी बियर मार्केट चल रही है, बहुत समय से चल रही है, अत्यधिक पीड़ा की चरम सीमा है, पर क्या यह अंत है? इस वीडियो में आपको समझने में थोड़ी सी सहायता मिलेगी। कोई लुभावने वादे नहीं, कोई झूठा आश्वासन नहीं, सच्चाई इस चैनल पर आपको देखने को मिलती है। बिटकॉइन का प्राइस हमारे ऑरेंज बॉक्स में है। जैसा मैं अक्सर कहा करता हूं, ये ऑरेंज बॉक्स जो है इसको हम रेस्ट जोन बुलाना शुरू कर रहे हैं। रेस्ट जोन इसलिए क्योंकि देखिए बीच बीच में आपको फेक आउट्स आएंगे, बिटकॉइन का प्राइस बत्तीस तैंतीस हजार पे जाएगा, जहां पर मैं वीडियो बना के आपको बोलूंगा कि थम जाइए, ज्यादा अति उत्साहित मत होइए, ज्यादा बड़े बड़े लॉन्ग मत खोलिए। जो लॉन्गेस्ट टाइम बिटकॉइन का प्राइस सब स्पेंड करेगा वो ये ऑरेंज बॉक्स के अंदर करेगा। क्यों? क्योंकि पिछली करेक्शन जो आई थी मई के महीने में, मई 2021 में, उसमें बिटकॉइन के प्राइस ने ये सपोर्ट को संवारा था, संजोगा था और बताया था कि ये हमारी अद्भुत सपोर्ट है, यहाँ पर हम रेस्ट करेंगे। बीच बीच में जैसे फेक आउट आएंगे वैसे वैसे ड्रॉडाउन्स भी आएंगे। बिटकॉइन का प्राइस इस तरह से कैपिचुलेट करेगा। जैसे मैंने आपको बताया था, दोबारा दोहरा रहा हूँ, छब्बीस पाँच सौ, चौबीस पाँच सौ जीवन परिवर्तन कर देने वाला जो निवेश है वो आपका इस समय हो रहा है। स्नाइप जोन लगा के रखिए। डेली टाइम फ्रेम पर बात करें तो ये एक, एक पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है जहां पर हमें थोड़ी सी सपोर्ट है। जहां पर पैटर्न्स डिक्लाइनिंग होते हैं वहां तक सपोर्ट डिक्लाइन करती रहती है। अभी देखिए जितना लंबा हम इसको खींचेंगे सपोर्ट आपकी नीचे जाती जाएगी। इसका मतलब भले ही हम इस लाइन पर सपोर्ट लेते रहें, प्राइस हल्के हल्के नीचे की दिशा में जाता रहेगा, जहां पर हमें जैसे मैंने कहा कि छब्बीस हज़ार पाँच सौ, चौबीस हज़ार पाँच सौ पर सपोर्ट मिलेगी और चौबीस हज़ार पाँच सौ मेरे विचार से इस बुल साइकिल का एक अद्भुत बॉटम है और वो जल्दी ही खत्म होने वाला है। क्यों? क्योंकि वीकली टाइम फ्रेम पर अगर आप देखें जो स्टॉक आरएसआई है वो हमारा सोल्ड आउट हो चुका है और ये हमारा वीकली टाइम फ्रेम पर ये वीकली कैंडल हरा वाला बंद होने वाला है अगले कुछ 36 घंटों में। अभी भी चांस है कि यहां से हम हल्का सा गिरे और एक दसवीं लगातार वीकली कैंडल क्लोज हो। स्टॉक आरएसआई के बारे में मैं आपको कह रहा था, stock RSI ultimately sold out है, ओवर सोल्ड है, जो कि मैंने आपको बार बार बता चुका हूं कि इतिहास में बहुत कम बार हुआ है। तो बिल्कुल भी सरप्राइज मत होइएगा कि स्टॉक आरएसआई इसके नीचे नहीं जाएगी, यहीं पर रैंकती रहेगी, क्रॉल करती रहेगी और यहां से हमें जो है वो वापसी देखने को मिलेगी। कितने लंबे समय तक? वो ज़्यादा लंबे समय तक नहीं हुआ, कुछ और हफ्ते की बात है जैसे मैं आपको कहता आ रहा हूं। और एक बड़ी चीज़ यह है स्टॉक मार्केट आपके सामने एस एंड पी 500 जो करीब 4000 की रेंज में इस समय। अगले हफ्ते दोस्तों सीपीआई के नंबर आने वाले हैं, इन्फ्लेशन के नंबर आने वाले हैं हमारे पास मई के महीने के यूएस मार्केट के लिए, और अगर वो ज़्यादा एनकरेजिंग नहीं हुए, आपको याद दिला दूं कि पिछली बार करीब हम 8.7 से 8.4 के आसपास आ गए थे। अगर इस समय इन्फ्लेशन के नंबर 7 के रेंज में आते हैं तो मार्केट बहुत सेलिब्रेट करेगी, बट अगर 8 से ज़्यादा आते हैं तो मार्केट फिर से निराश हो जाएगी, मार्केट डर जाएगी कि भैया एक और रेट हाइक आने वाला है यूएस में। चलिए बहुत होगी नेगेटिव बात, पॉजिटिव बताते हैं आपके सामने। कनाडा का एक बिटकॉइन ईटीएफ है जो लगातार बिटकॉइन खरीद रहा है। अगर आप देखिए मई 2021 से पहले जब ये लॉन्च हुआ था और जो हमारे पास ये येलो कलर की लाइंस है वो बिटकॉइन पर्पस ईटीएफ होल्डिंग बताता है। 30 डेज चेंज आपकी ग्रीन लाइन है, बट येलो लाइन आपको बार्स दिखाता है कि इस समय कितने बिटकॉइन उन्होंने होल्ड कर रखे हैं और इस समय चालीस हजार से ज्यादा बिटकॉइन इनकी कस्टडी में है। तो एक बात मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों, इस समय अगर आप बिटकॉइन को बेचने की सोच रहे हैं और डर रहे हैं तो याद रखिएगा कोई और बड़ा है जो बहुत स्ट्रांग हाथ है, जो लॉन्ग टर्म के लिए खरीद रहा है, वो एक ईटीएफ है। और यूएस के ईटीएफ के बारे में तो मैं बात नहीं करूंगा, अभी आना, आने वाला है, जल्दी आए तो अच्छा है, जितना लेट आएगा उतना हमारे लिए दर्द ज़्यादा रहेगा। ये चार्ट जो है S and P five hundred blue में, इथेरियम पिंक में और ऑरेंज में बिटकॉइन, पिछले सारे ड्रॉडाउन्स ग्रेट डिप्रेशन ऑफ 1930 के बाद कितनी बार बिटकॉइन, कितनी बार S and P five hundred, कितनी बार इथेरियम नीचे गया है, कितना ज़्यादा नीचे गया है और कितने लंबे समय तक नीचे गया। तो लेफ्ट साइड पे आपके पास देखिए 20%, 30%, 60%, 80% है और ऊपर की तरफ नंबर ऑफ डेज है। यहां पर हम हैं जितने समय से इथेरियम और बिटकॉइन का प्राइस अपने पीक से नीचे गया है। इन टर्म्स ऑफ ड्यूरेशन जो कि राइट हैंड साइड पर दर्शा रहा है, बिटकॉइन अपने लॉन्गेस्ट ड्रॉन बियर मार्केट के नजदीक है। इससे ल-, इससे नीचे और या इससे लंबा जो डाउनवर्ड ट्रेंड है बिटकॉइन और इथेरियम का, वो हिस्ट्री में 2 या 3 बार ही हुआ है। इतने लंबे समय तक बिटकॉइन और इथेरियम जो है डाउनवर्ड नहीं गए अपने पीक से। जैसे आप देख पा रहे हैं, ये जो राइट साइड पे और आपको बिंदु दिखाई दे रहे हैं पिंक और ऑरेंज, ये प्रीवियस लोएस्ट हैं। इथेरियम के केस में 3 बार ऐसा हुआ है जो इससे लंबे समय तक इथेरियम नीचे गया है, और बिटकॉइन के केस में 1 2 3 बार हुआ है जो इससे लंबे समय तक बिटकॉइन नीचे गया। बल्कि इनफैक्ट अगर 2-4 दिन अगर और चले तो ये सेकंड लोएस्ट ड्यूरेशन हो जाएगी, सेकंड लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन हो जाएगी of downward trend after this. या आप ऑरेंज बॉक्स, ऑरेंज लाइन बिंदु देख पा रहे हैं, ये बिटकॉइन के हैं। और सिमिलरली S and P five hundred तो चलिए पुराना खिलाड़ी है, बिटकॉइन इथेरियम को आए हुए केवल लेस देन मोटा मोटा 10 साल एवरेज हुए हैं, but S and P five hundred तो 100 साल से ऊपर पुराना खिलाड़ी है। तो S and P five hundred के अंदर भी इतना long decline from the peak नहीं गया है ज़्यादा बार जितना अभी चल रहा है। तो यानी कि ड्यूरेशन ऊपर देखिए 100 दिन, 1000 दिन, 10,000 दिन आपको दिखाई दे रहे हैं। तो इस समय हम 100 दिन से ऊपर आ चुका है जब हम अपने पीक से नीचे जाना शुरू किया था, डाउनवर्ड ट्रेंड बियर मार्केट शुरू हुई थी। और एथेरेम और बिटकॉइन के केस में, और एस एन पी 500 में भी ऑलमोस्ट 100 दिन से ऊपर तो हो ही चुके हैं जब से एस एन पी 500 अपने टॉप से नीचे गया है। कहने का भाव क्या है, बहुत हो चुका है। एक, एक सीमा होती है हर चीज़ के नीचे जाने की, आप भी जानते हैं, जैसे बुल मार्केट की सीमा होती है, बेयर मार्केट की भी सीमा होती है, राइट। तो यहाँ से मुझे लगता है just a matter of time, हमें थोड़ा सा और सुदृढ़ रहना है। मुझे पता है आप सुदृढ़ हो, आप में बहुत पेशेंस है। यहाँ से हम पूछेंगे गिव अवे का सवाल जो कि बहुत सिंपल है। कल, अ, परसों हम अनाउंस करेंगे विनर जिसको पचास डॉलर मिलेगा। आज के गिव अवे का सवाल बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, एस एन पी 500 में जो लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन ऑफ डिक्लाइन रहा है वो कितने दिनों का रहा है? ये मैं आपको आश्वासन के लिए बताना चाहता हूँ कि मार-, स्टॉक मार्केट जो है वो बहुत लंबे समय तक बियर मार्केट में जाती है। अ, हमारी क्रिप्टो जो है वो फिर भी बहुत जल्दी रिकवरी कर लेती है। आपको इस चार्ट में देख के बताना है कि what was the longest drawn bear market for S and P 500 in the history. Comment करके बताइए, मैं कमेंट से जवाब दूंगा। और अपना ख्याल रखिए दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।